नमस्कार साथियों, अब जिन किसानों ने chana ki kheti किया है उनका चना का अवस्था अब फूल की स्थिति पर है, मतलब चना अब फूल देने की अवस्था पर आ चुकी है। और इस समय कई सारे किसान भाइयों को कुछ समस्या होती है कि इस समय हम पानी दें या ना दें, कौन सी दवा का छिड़काव करें जिससे अधिक रूप से हमारे चने में फूल आए, फल आए, हमारा उत्पादन बढ़े। अब कई सारी समस्याएं हैं, तो आइए इस छोटी सी वीडियो में फटाफट से चर्चा कर लेते हैं कि चने की इस समय जो अवस्था है उस समय हम क्या करें और क्या ना करें। जैसा कि आप देख रहे हैं कीट भी लग चुके हैं, ये एक इल्ली दिख रही होगी और यह चने की बहुत महत्वपूर्ण इल्ली है, मतलब कि चने को बर्बाद करने में इसका मुख्य रोल होता है। तो इससे भी हम कैसे छुटकारा पाएंगे, कैसे बचाव करेंगे और हमारा चना स्वस्थ हष्ट पुष्ट कैसे रहे, हम इस पर चर्चा करने वाले हैं इस छोटी सी वीडियो पे। साथियों, वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक ज़रूर करें और हमसे जुड़ने के लिए subscribe ज़रूर कर लें। सबसे पहले तो यह बात कि पानी कब देना है, फूल आने से पहले, फूल आते समय या फूल आने के बाद में। तो एक सावधानी ज़रूर रखें कि पानी फूल आने से जस्ट पहले देना है। यह बात बिल्कुल आप अपने ऊपर ना रखें कि फूल आते समय हम पानी दें या फिर कोई बोल रहा है कि फूल ए, बीच में आ जाए तब पानी देना चाहिए, बिल्कुल नहीं, क्योंकि पानी जब देंगे तो पौधा स्ट्रेस में ज़रूर जाएगा और स्ट्रेस में जाएगा और अगर आपका फूल आने की स्थिति पर पौधा है, फूल आ रहा है, तब आपका फूल ड्रॉपिंग की समस्या आ जाएगी या फिर फूल आना रुक जाएगा और पौधा आपका बढ़ने लग जाएगा। इसको से हमको बचाव करने के लिए जैसे फूल आना हो उससे जस्ट पहले हमको पानी दे देना है। वह भी अगर आपके पौधों को, आपकी मिट्टी को पानी की आवश्यकता है तब, क्योंकि चने को पानी की बहुत कम आवश्यकता होती है। किसी मिट्टी पे कहीं एक पानी पर चना फल फूल जाता है, कहीं दो पानी, कहीं तीन पानी, तो मिट्टी के हिसाब से पानी दें। लेकिन अगर पानी देना ही है तो फूल आने के अवस्था के जस्ट पहले आप पानी दें। फूल आते आते आपका जो मिट्टी है, आपका खेत है, आपका पैर सह ले। जिस समय आपको छिड़काव भी करना रहता है कुछ दवाओं का, जैसे कीटनाशक हो गया या फिर एनपीके हो गया, tonic हो गया, छिड़काव भी करना रहता है तो उस समय आप जा कर के प्रॉपरली छिड़काव कर लें। तो पानी की समस्या हमने बात कर ली, फूल आने के जस्ट पहले आपको पानी देना है। अब बात यह भी आती है कि उस समय हमारी नमी है, हम पानी नहीं देंगे, लेकिन पानी आपको कब लगेगा, जैसे आपका फलियां आना स्टार्ट हो जाए लग रही हैं, मतलब कि फूल से फलियां बन रही हैं, तब आपको पानी देना है। तो उस समय आप पानी दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जब तक फूल ना बन पाए तब तक पानी मत देना, नहीं तो लॉस हो जाएगा। अब बात आता है फ्लावरिंग का या फूल का। तो फूल में दो स्थिति आएंगी, एक तो फूल बन नहीं रहा है या फिर बन रहा है तो झड़ रहा है। तो अगर बन नहीं रहा है फूल तो आपको गोदरेज डबल या फिर सिजेंटा कल्टार, कई सारी tonic आती हैं जिसमें आपको हार्मोन्स देखने को मिल जाएंगे। ह्यूमिक एसिड हो गया, एमिनो एसिड हो गया, जिब्रेलिक एसिड हो गया, कई सारे फ्लावरिंग हार्मोन्स उसमें रहते हैं, उपस्थित रहते हैं, जो स्ट्रेस से बचा करके आपके फ्लावरिंग में एक तरह से प्रभावी रूप से फ्लावरिंग को बढ़ाते हैं।
अब बात आती है कि झड़ रहा है फूल, बन तो रहा है लेकिन झड़ रहा है, तो आप प्लानोफिक्स एक डाल सकते हैं ढाई एम एल प्रति टंकी के हिसाब से, उसका भी आप उपयोग कर सकते हैं, फ्लावर ड्रॉपिंग की समस्या भी रुक जाएगी। अब अगला हम पहुंचते हैं कीट में, जो इल्ली होती है, विशेष रूप से मुख्य रूप से इल्ली प्रभावी होती है चने की, की खेती में, तो हरा इल्ली आता है। हरा इल्ली का मुख्य इलाज आप spray के माध्यम से कर सकते हैं, वह है अगर इमामेक्टिन बेंजोइट डाल रहे हैं तो लगभग 10 ग्राम प्रति पंप आप डाल सकते हैं। 20 से 25 दिन का असर या 20 से 22 दिन का इसका असर होता है और प्रभावी दवा है। इसके अलावा भी कई सारी दवाएं हैं जो प्रोपेनोफास साइपरमिथ्लिन का आता है, क्लोरोपायरीफॉस साइपरमिथ्लिन का आता है, इनको भी आप 30 से 35 एम एल प्रति पंप डाल सकते हैं, लेकिन इसका प्रभाव लगभग 10 से 12 दिन तक रहता है। अगर हैवी में डालना चाहें तो आप Ampligo या कोराजिन का उपयोग कर सकते हैं, लगभग 80 से 100 एम एल प्रति एकड़ लगता है, जिसमें क्लोरेंट्रोनिलीप्रोल और लेमडा साइलोथ्रिन होता है। अब इसमें हमने कीट की बात कर लिया। अगला हम बात कर रहे हैं दोस्तों spray का। spray हम कौन-कौन सा कर सकते हैं इस स्थिति पर, जब फ्लावरिंग की स्थिति है चने की, तो तब spray. अब spray में कोई ज़्यादा फालतू spray नहीं करना है, जो पौधे को लगे, जो खाद हमको चाहिए पौधे को देने को, वही spray करना है। इस स्थिति पर जीरो बावन चौंतीस का आप spray कर सकते हैं 1 किलोग्राम। उसके साथ आप बोरान ऐड कर लें लगभग 80 से 100 ग्राम, और उसके साथ आप लगभग सागरिका या बायोवीटा जो भी आप लेना चाहें 250 से 300 एम एल जो प्रति एकड़ की मात्रा है इसको ऐड कर लें। तीन का कॉम्बिनेशन अगर आप ले रहे हैं इस समय के spray के लिए, यकीन मानिए यह spray आपके लिए बहुत ही अच्छा और फ़ायदेमंद होने वाला है। तो इसका एक spray आप कर सकते हैं, बहुत अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। खाद की भी पूर्ति हो जाएगी, फ्लावरिंग ड्रॉपिंग की समस्या भी दूर हो जाएगा, और आपका पौधा अगर स्ट्रेस में रहेगा तो सागरिका बायोवीटा ये जो हैं ये आपके पौधे को स्ट्रेस से बाहर निकाल के स्वस्थ बना करके रखेगा। तो आप इन चीज़ों का उपयोग कर सकते हैं, बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। इस प्रकार से हमने संपूर्ण वीडियो में यह जाना कि चने में क्या करना है और क्या नहीं करना है। क्या करना है मुख्य रूप से हमने जाना है, और इस प्रकार से हम प्रभावी रूप से अच्छी खेती की ओर बढ़ सकते हैं। आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, share करें और चैनल पर नए हो तो subscribe जरूर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।